बूल भूलिया 3 मूवी रिव्यू बाई बतीजा मूवी कार्तिक आर्यन भूल भूलिया 3 में रूह बाबा के रूप में चमके विद्या बालन की वापसी और प्रशनसकों ने इसे दिवाली हिट बताया अनीस बजमी की भूल भुलिया तीन पर पहली प्रतिक्रियाएं आ गई हैं और प्रशन्सक हॉरर कॉमेडी श्रिंखला की नवीनतम किस्त से रोमांचित दिख रहे हैं कार्तिक आर्यन, विद्या बालन, माधुरी दिख्षित और त्रिप्ती डिम्री की विशेश्टा वाली यह फिल्म हास्य के साथ दर के मिश्रण के लिए तालिया बटो रही है शुरुवाती दर्शक रूह बाबा के रूप में कार्तिक के प्रदर्शन की प्रशन्सा कर रही हैं और उनके प्रतिष्ठित चरित्र के रूप में विद्या बालन की वापसी ने उत्सा बढ़ा दिया है एक्स पर एक उप्योग करता ने अपनी प्रतिक्रिया साजा करते हुए कहां कार्तिक रूह बाबा के रूप में उत्कृष्ठ है विद्या बालन प्रभावशाली है प्रशन्सक इसे दिवाली के लिए अवश्य देखने योग्य बता रहे हैं कई लोगों का कहना है कि कैसे फिल्म में हंसी और रोमांच का संतुलन इसे छुट्टियों की रिलीस के लिए एकदम सही बनाता है फिल्म की अग्रिम टिक्टों की बिक्री उच्च प्रत्याशा को दर्शाती है 31 अक्टूबर को रात 10 बजे तक फिल्म ने PVR, आइनोक्स और सिनेपोलिस जैसी प्रमुख राष्ट्रिय श्रिंखलाओं में 2.06 लाख टिक्टे बेची PVR आइनोक्स एक दशमलोव 6.0 लाख से अधिक टिकेट बेच कर सबसे आगे रहा जबकि सिनेपोलिस में 46,000 प्रवेश दर्ज किये गए अंतिम अगरिम बिक्री लगभग 2.25 लाख टिक्टो तक पहुँचने की उम्मीद के साथ भूल भुलिया तीन ने एक मजबूत शुरुवात की है जो गैराष्ट्रिय श्रिंखलाओं में भी अच्छी पकड दिखा रही है भूल भुलिया तीन ने टीजर और ट्रेलर से लेकर आकरशक गाने और डरावने प्रोमो तक अपनी प्रचार सामगरी के माध्यम से दर्शकों को सफलता पूर्वक बांधे रखा है फिल्म को लेकर जो प्रचार है उससे पता चलता है कि यह 25 करोड रुपए से 30 करोड रुपए के बीच की कमाई के साथ शुरुवात कर सकती है हालां कि बहुत कुछ दर्शकों की पहली लहर के मौखिक भाशन पर निर्भर करेगा बॉलिवुड फिल्मों से संबंधित अधिक नवीनतम अपडेट के लिए बतिजा मूवी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू